नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेटा आज की 17 जून 2022 देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास में तीन इश्यूज है। तीन इश्यूज में पहला तो इंडिया ईरान रिलेशंस के बारे में जानेंगे। दूसरा इशू रहेगा जिसमें 5G Auction अभी होने वाला है 26 जुलाई को, उससे संबंधित है। और तीसरा जो इशू रहेगा वो है Criminal Justice System में जब कभी भी मुद्दा आ जाए कि भाई किसी किसी अक्यूज्ड को डेथ सेंटेंस देनी है, लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट देना है, तो दोनों के बीच में बैलेंस कैसे बनाया जाए, तो उस चीज़ को समझेंगे हम। तो ये तीन इश्यूज है, देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है In The Shadow of Sanction. यहाँ पर हम इंडिया ईरान रिलेशंस की बात करेंगे। दीपिका सारस्वत जी के द्वारा लिखा हुआ ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। तो पहले हम एक बार मैप देख लेते हैं। ये आपके सामने मैप है international north south transport corridor, ठीक है, international north south transport corridor, okay. तो इसमें देखो रशिया आ गया यहाँ से, कैस्पियन सी से होते हुए फिर ईरान तक, और ईरान से फिर इंडिया। इसमें अराउंड थर्टीन कंट्रीज़ का पार्टिसिपेशन है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में, जिसमें मेन तो तीन हो गए, ईरान हो गया, रशिया हो गया और इंडिया हो गया, ठीक है ना। अब आप यहाँ पर देखो कि एक तो ईरान के साथ साथ में कौन कौन से कंट्रीज़ बॉर्डर शेयर करते हैं। इधर इराक है, फिर टर्की है, फिर इधर अर्मेन अर्मेनिया आ गया, और इधर आप देख सकते हो ये अजरबैजान हो गया, राइट। इसके अलावा यहाँ पर तुर्कमेनिस्तान देख सकते हो, अफगानिस्तान देख सकते हो, पाकिस्तान देख सकते हो। इधर इधर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज, ठीक है, जो कि ईरान और ओमान को सेपरेट करती है और पर्शियन गल्फ को अरेबियन सी से ज्वाइन करती है, ठीक है। तो इस मैप को आप थोड़ा सा ध्यान से देख लेना कौन कौन से कंट्रीज़ कहाँ कहाँ पर लोकेटेड है। बेसिकली हमारा जो पर्टिकुलर टॉपिक है इस अभी जो इशू है जिसमें बात करने वाले हैं, उसमें ईरान इंडिया रिलेशंस की बात करेंगे, जिसमें international north south transport corridor का भी बहुत बड़ा कंसिडरेशन है। तो देखते हैं अब आर्टिकल को डिटेल में। देखो, ईरान के foreign affair minister Hossein Hossein Amir Abdollahian अभी तीन दिन की विजिट पे इंडिया में आए हुए थे। तो ये फर्स्ट मिनिस्टीरियल लेवल विजिट हुई है जब से ईरान में सरकार बदली है। अभी करंटली आपको पता है वहाँ पर प्रेसिडेंट चल रहे हैं इब्राहिम रईसी, ठीक है। तो उनकी प्रेसिडेंसी में आने के बाद में पिछले साल आ गए थे वो अगस्त में, तब से लेकर अभी तक पहली विजिट है ये किसी भी एक इंडिविजुअल मिनिस्टर की जो कि इंडिया की विजिट पे आया हो। वैसे ईरान में अभी एशियन ओरिएंटेड फॉरेन पॉलिसी पे काम किया जा रहा है, जिसमें Moscow that means Russia, Beijing that means China, वहाँ की विजिट ऑलरेडी की जा चुकी है ईरान के द्वारा, ईरान के जो ऑफिशियल्स हैं उनके द्वारा। अब अभी आप देख सकते हो कि इंडिया की विजिट पे भी आना अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट एक रिलेशनशिप को शो करता है। देखो, जब यूएसए ने 2018 में जो न्यूक्लियर डील साइन हुई थी 2015 की, उससे विड्रॉ कर लिया था, 2018 में विड्रॉ कर लिया था। इसके अलावा तेहरान पे लगातार सैंक्शंस लगाए, तो उस चक्कर से क्या हो गया, ईरान और ईरान और इंडिया के बीच का जो ट्रेड था ना वो बहुत हद तक डिस्ट्रॉय हो गया। जैसे हमने बात की थी न्यूज़पेपर वाले सेक्शन में कि ईरान जो था वो सेकंड लार्जेस्ट ऑयल एक्सपोर्टर था इंडिया के लिए, ठीक है। 2015 से 2018 के बीच में इतना ज़्यादा इंपोर्ट, 2010 के बाद ही हम इतना इंपोर्ट करने लग गए थे, पर अभी ईरान बहुत ही कम हमें एक्सपोर्ट कर पाता है ऑयल का। तो ऐसे में एनर्जी पॉइंट ऑफ व्यू से हम बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हो गए। दूसरी तरफ देखें तो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी बनी हुई है कि दोनों कंट्रीज़ जो हैं वो कहीं ना कहीं आमने सामने खड़े हुए दिखाई देते हैं, पर फिर भी फिर भी दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो एंगेजमेंट है वो बिल्कुल फर्म है। देखो तेहरान डिक्लेरेशन साइन हुआ था कब, जब हमारे प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी तेहरान की विजिट पे गए थे, और उस टाइम पर जो प्रिंसिपल्स थे वो थे equitable, pluralistic and cooperative international order. इसका मतलब मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर बनाने में जो इंडिया का अपना खुद का एक टारगेट है, जिसमें ईरान भी अब उसके साथ में खड़ा रहता है। इसके अलावा ईरान के प्रेसिडेंट मोहम्मद खतमी, उन्होंने भी अपना विजन डिक्लेयर किया था इंडिया और ईरान के बीच की जो एंगेजमेंट है उसको क्या बोला था, डायलॉग अमंग सिविलाइजेशंस। तो इस तरीके से ईरान और इंडिया के रिलेशंस कोई अभी के नहीं है, बहुत पुराने हैं, और इस केस में कहीं ना कहीं दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो प्रिंसिपल्स है, जैसे टॉलरेंस हो गया, प्लूरलिज्म हो गया, रिस्पेक्ट हो गया डाइवर्सिटी के लिए, इन सारी चीज़ों पर दोनों एक ही जगह पे खड़े मिलते हैं। तो ऐसे में एंगेजमेंट के स्कोप हमेशा बने रहते हैं। दो दशक हो गए जब से इंडिया ने अपनी न्यू पार्टनरशिप शुरू की इंडो पैसिफिक, मतलब इस पर्टिकुलर ईरान के साथ में, और मुद्दा उठाया इंडो पैसिफिक रीजन को, जिसको एशिया पैसिफिक पहले बोला करते थे। इसके अलावा देखो ईरान ने अपनी तरफ से चाइना और रशिया इनके साथ में भी एंगेजमेंट राइज की। अब आप देखो कि दोनों कंट्रीज एशिया पैसिफिक या इंडो पैसिफिक रीजन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और वहीं पर इंडिया के साथ एंगेज करना, तो ये तीन इंपॉर्टेंट पिलर्स को अपने साथ एंगेज कराना ईरान की मेन टैक्टिक आ गई, मेन जो मेथड आ गया वो निकल के आ गया कि कैसे भी करके एशिया के जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ तो एंगेज किया ही जा सकता है, क्योंकि ईरान पे जो सैंक्शंस लगाए जाते हैं वो लगाए जा रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा, ठीक है, जिसमें यूएसए लीड करता है और यूरोप जिसको फॉलो करता है। फिर इसके आगे दोनों कंट्रीज़ पे कोई ना कोई दबाव हमेशा बना रहता है, पर फिर भी अपनी स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज़ को इंडिपेंडेंटली कंडक्ट करने में दोनों कंट्रीज़ बिल्कुल पीछे नहीं जा रहे हैं। न्यू मल्टीपोलर पोलर वर्ल्ड ऑर्डर की अगर बात करें तो इसमें आप देखो कि यूरेशियन नेबरहुड की बात करें तो ईरान बड़ा एकदम सेंटर में आ जाता है, ठीक है। और दूसरा अगर ग्लोबल लेवल की बात करें तो इंडिया की एंगेजमेंट अच्छी रहती है। तो दोनों इस तरीके से अपने आप को एंगेज कराने के लिए आगे बढ़ना चाह रहे हैं।
तीन दशक हो गए हैं जब से यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ। रिजल्ट ये रहा कि पांच independent land lock Central Asian countries emerge होकर के आते हैं। होने को तो पंद्रह टुकड़े होते हैं, पर उनमें से पांच की हम बात कर रहे हैं, जिनमें हम बात करें वो स्थान्स है, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, इस तरीके से। तो इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ में इंडिया अपनी एंगेजमेंट के लिए ईरान के साथ एंगेज करता है, क्योंकि अब अगर सेंट्रल एशिया के साथ एक्सेसिबिलिटी करें तो अभी हमने मैप देखा कि पाकिस्तान के थ्रू करना पड़े अगर लैंड रूट का ऑप्शन निकाला जाए तो। फिर बाद में पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप की बात करें तो वो हमारी इतनी अच्छी है नहीं, पाकिस्तान इतनी जल्दी एक्सेसिबिलिटी अलाउ करता नहीं है। तो ऐसे में हमने रास्ता निकाला कि पर्शियन गल्फ और कैस्पियन सी, इनके बीच में एक बड़ा कंट्री है दैट इज़ ईरान, क्यों ना इसके थ्रू ही लैंड ब्रिज क्रिएट किया जाए जो कि सेंट्रल एशिया, यूरेशिया इनको कनेक्ट करे। तो ऐसी परिस्थितियों में अमेरिका ने बहुत सारे सैंक्शंस लगाए ईरान पे, उसके बावजूद भी इंडिया, रशिया और ईरान तीनों ने मिलकर के एक पैक्ट साइन किया और वो था एक multi modal international north south transport corridor, जो कि हमने अभी मैप पे देखा था, जिसमें आप देखो कि कैसे भी करके आप सेंट्रल एशिया तक पहुंच सकते हो कैस्पियन सी से होते हुए। अभी रिसेंटली सबसे बड़ी सक्सेस जो थी वो क्या है, इंडिया के लिए एक रशियन कार्गो वहाँ से रवाना होता है। रशिया का जो पोर्ट है कैस्पियन सी के नॉर्थ में लोकेटेड, जिसका नाम है अस्त्राखान, अस्त्राखान पोर्ट से एक्सपोर्ट मतलब जो कार्गो है वो शिप है वो निकलता है कंटेनर्स को लेकर के, फिर वो आता है ईरान के अंजाली पोर्ट पर और फिर वहाँ से अनलोड होकर के वो आप देखो अनलोड होकर के ईरान के रास्ते, ठीक है, और जो शाहिद बिहस्ती पोर्ट टर्मिनल है कहाँ पे, चाबहार पोर्ट में, वहाँ से फिर वो नेवा शेवा, नेवा शेवा पोर्ट जो है हमारा वहाँ तक आना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि ये अपने आप में रशिया से consignment international north south transport corridor से होता हुआ पहुंचा है, जो कि अपने आप में एक सिंबॉलिक सक्सेस को हम कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्रेसिडेंट रेजी है उनकी मॉस्को विजिट हुई तो भी दोनों कंट्रीज़ ने, दोनों लीडर्स ने अपनी तरफ से कमिटमेंट शो किया कि रीडबल किया जाएगा रेलवे लाइन कनेक्टिविटी को। किसके बीच में, ईरान का जो कैस्पियन पोर्ट है वो और साथ में अजरबैजान के साथ में जो बॉर्डर शेयर हो रही है वहाँ पर, ठीक है। तो ईरान का जो कैस्पियन पोर्ट है जिसका नाम है रास्त और अस्तारा, ठीक है, दोनों को अस्तारा तो ये हो गया ना, अस्तारा का, अस्तारा खान, अस्तारा यही है, ठीक है ना, अस्तारा और रास्त, इनको कनेक्ट ईरान अजरबैजान बॉर्डर पे। इससे क्या होगा, बोला 130 किलोमीटर की जब रेलवे लाइन डाली जाएगी तो ईरान, अजरबैजान और रशिया की कनेक्टिविटी लैंड रूट के थ्रू और अच्छे से हो पाएगी। एक बार हम मैप फिर से देखते हैं।
यहाँ पर आप देखो कि ईरान यहाँ पर है, अजरबैजान ये रहा और ये रहा रशिया। तो ऐसे में एक रेलवे कनेक्टिविटी और आ जाएगी, तो आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा कनेक्टिविटी प्रमोट हो जाएगी इस पर्टिकुलर रीजन की हम बात करें तो। और रशिया की बात कर लो, ईरान की बात कर लो, दोनों से हमारे रिलेशन अच्छे हैं, तो हमें भी इसका डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को एक्सेस करने में। ठीक है, इसके आगे देखें तो ऐसे में कैस्पियन सी के थ्रू तो हो ही जाएगा एक्सेस, अब लैंड रूट के थ्रू भी ऑप्शन निकल जाएगा। तो कितना बैन, एक वैरायटी ऑफ इश्यूज़ के बावजूद रशिया को सैंक्शंस का सामना करना पड़ रहा है, ईरान के प्रॉब्लम है, इंडिया कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में इकोनॉमिकली चलता रहता है। तो ऐसे और कहीं ना कहीं इंडिया को भी बहुत मुश्किलों के सामना करना पड़ता है जब ईरान और रशिया का चैलेंज आ जाए या ईरान रशिया से एंगेजमेंट के ऊपर सवाल उठाया जाए वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा। फिर भी इंडिया अपना स्टैंड बिल्कुल इंडिपेंडेंटली लेकर के चलता है अपने नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, तो जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस चाहे कितने आए, पर इंडिया ने अपने डिसीजन इंडिपेंडेंटली लिए हैं। इसी वजह से रशिया और ईरान इंडिया के साथ एंगेजमेंट बिल्कुल भी वीक नहीं होने देना चाहते हैं। फिर बात आती है चाबहार पोर्ट की। तो देखो इंडिया ने चाबहार पोर्ट पर शाहिद बेहेश्ती करके दो पोर्ट डेवलप, दो बर्थ डेवलप की है, पूरा पोर्ट है बड़ा सारा और उस पर दो बर्थ्स हैं। ठीक है, इसमें देखो इंडिया को 10 साल के लिए कॉमर्शियल ऑपरेशन कंडक्ट करने के लिए लीज पे मिल रहा है ये पोर्ट। ठीक है ना, अब दोनों कंट्रीज़ के बीच में कितनी ज़्यादा परसेवरेंस है कि इतनी ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेज एडवर्स सिचुएशन बनने के बावजूद भी वहाँ पर काम चल रहा है। ठीक है, पर एक चीज़ बड़ी चिंता की है जो कि हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है जयशंकर जी, जब उन्होंने बात की थी अब्दुल्लाही अब्दुल्लाहियन जो कि ईरान के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि बहुत ही कम स्पीड में ये डेवलपमेंट हो रहा है, तो ये डेवलपमेंट की पेस थोड़ी कम है। पर एक चीज़ हमें एक चीज़ समझनी होगी कि तेहरान ने एक स्टेटमेंट दिया है क्या, कि चाबहार पोर्ट जो है वो पाकिस्तान में चाइना के द्वारा डेवलप किया जा रहा ग्वादर पोर्ट है ना, उसका कोई राइवल नहीं है। तो ऐसी परिस्थितियों में हम एक बार मैप भी देखते हैं। देखो यहाँ पर है ग्वादर पोर्ट, ये इस तरीके से China Pakistan economic corridor develop किया हुआ है। ठीक है ना, तो ये ग्वादर है बलूचिस्तान में और यहाँ पर ये डेवलप हो रहा है चाबहार पोर्ट। तो ऐसी परिस्थितियों में दोनों के बीच में जो गैप है वो सौ सवा सौ किलोमीटर का ही ज़्यादा है, ज़्यादा गैप नहीं है, सौ सवा सौ किलोमीटर का ही गैप है। तो ऐसी परिस्थितियों में यहाँ पर ये पॉइंट बन के आता है कि पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट हो रहा है उसको इंडिया बाईपास करने के लिए इस ऑप्शन पे जा रहा था, जिससे कि इधर से यूँ आराम से अफगानिस्तान में एंटर हो सके। वन सेकेंड, यहाँ से यूँ आराम से अफगानिस्तान में एंटर होया जा सके। इंडिया का ये है मेन टारगेट। ठीक है, तो ऐसे में ईरान का ये स्टेटमेंट कि ग्वादर को काउंटर करने का कोई टारगेट नहीं है, हमारा तो खुद को एक कॉमर्शियल हब के तौर पर डेवलप करने का टारगेट है।
पर इस चीज़ को ईरान भी इग्नोर नहीं कर सकता है कि चाबहार पोर्ट को डेवलप करने में इंडिया को ही क्यों एंगेज करवाया जा रहा है। रेलवे लाइन की बात आई थी तब चाइना ने भी 400 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट की बात की है कि चाबहार पोर्ट से अफगानिस्तान तक की, बट अफगानिस्तान में अब इक्वेशन चेंज हो गई, आपको पता है तालिबान ने टेक ओवर कर लिया है। अब तालिबान ने जब से टेक ओवर किया है तब से पाकिस्तान अपनी तरफ से एफर्ट्स लगा रहा है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की एक्सेसिबिलिटी जो है वो कराची पोर्ट से होते हुए दे। कैसे, एक बार फिर से मैप पे चलते हैं। ये देखो, यहाँ से आप देख सकते हो कराची यहाँ पर लोकेटेड है, तो यहाँ से ये एक्सेस देता हुआ अफगानिस्तान में रेलवे लाइन डेवलप करके और फिर बाद में यूँ एक्सेस देना चाहता है। तालिबान पर पकड़ आपको पता है पाकिस्तान की रहती ही है, तो ऐसे में पाकिस्तान भी एक इकोनॉमिक ऑप्शन निकालना चाह रहा है, कॉमर्शियल ऑप्शन निकालना चाह रहा है, ठीक है। जबकि दिल्ली ने अपनी तरफ से चाबहार पोर्ट को टारगेट करते हुए, चाबहार पोर्ट को इंटीग्रेट करते हुए किसके साथ में, international north south transport corridor के साथ में, जिसमें तेरह कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रहे हैं। उसमें आप देखो अभी इंडिया सेंट्रल एशिया समिट हुई थी जनवरी में, तो उस टाइम पर joint working group on Chabahar इसको क्रिएट करने के लिए इंडिया एग्री हो गया। पॉइंट क्या निकल के आ रहा है कि चाबहार पोर्ट इंडिया ने सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को एक्सेस करने के लिए डेवलप किया था, पर अब इंडिया ये कहता है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ में जो भी एक्सेसिबिलिटी करना चाहे चाबहार पोर्ट को यूज़ किया जा सकता है इन तेरह कंट्रीज़ के द्वारा, जो कि international north south corridor transport corridor में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसका मतलब अब इंडिया खुद के ना यूज़ के लिए, पर्टिकुलर खुद के ना यूज़ के लिए बाकी कंट्रीज़ के लिए भी ओपन कर रहा है। तो ऐसे में पाकिस्तान और ईरान के भी रिश्ते इतने अच्छे नहीं रहते हैं, अभी कुछ दिनों में तो, कुछ सालों में तो थोड़े ठीक रहे हैं, ठीक है, जिसमें ईरान, टर्की, पाकिस्तान, मलेशिया, जो इस्लामिक वर्ल्ड के कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं, इन्होंने साथ मिलकर के अपनी एक ग्रुपिंग बनाने की कोशिश की थी। वो बात अलग है कि इमरान खान के जाने के बाद में वो ग्रुपिंग अब थोड़े ठंडे बस्ते में चली गई है, पर फिर भी कहीं ना कहीं एक रिवाइवल मिला था पाकिस्तान और ईरान के रिलेशनशिप को। पर पाकिस्तान ईरान रिलेशनशिप इतनी अच्छी नहीं रही है, क्योंकि बलूचिस्तान में जब कभी भी कोई इशू हाईलाइट होता है ना, कि बलूचिस्तान जैसे हमारे यहाँ पर कश्मीर में मुद्दे हाईलाइट होते रहते हैं, वैसे ही पाकिस्तान में बलूचिस्तान है, ठीक है। और बलूचिस्तान वाले मुद्दे पर जब कभी भी पाकिस्तान स्टेटमेंट करता है तो ये कहता है कि ईरान में बलूच को ट्रेनिंग दी जाती है और वो लोग आकर के हमारे यहाँ पर अटैक कंडक्ट करते हैं, ठीक है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं बलूचिस्तान को लेकर के ईरान और आ, पाकिस्तान के बीच में इश्यूज चलते रहते हैं। और दूसरा एक मुद्दा और आता है, ईरान शिया डोमिन शिया कम्युनिटी डोमिनेटेड कंट्री है, जबकि पाकिस्तान सुन्नी डोमिनेटेड है। तो ऐसे परिस्थितियों में वहाँ पर और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आती है। तो इंडिया और ईरान दोनों मिलकर के एक ऑप्शन अच्छा अवेलेबल कराते हैं, अगर हम बात करें वेस्ट एशिया में और सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की एक्सेसिबिलिटी की बात करें। देखो अभी रिसेंटली यूएसए ने अपनी तरफ से इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है ना, आईएईए, उसके बेसिस पर, उसके एविडेंसेस के बेसिस पे एक रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस किया यूएसए ने कि ईरान को सेंसर करो, ईरान की निंदा होनी चाहिए। तो ऐसे परिस्थितियों में इंडिया ने एब्सटेन कर दिया क्योंकि हमारी एंगेजमेंट ईरान के साथ में हमारे हिसाब से है, ठीक है। तो ऐसे में देखो इंडिया का तो वही कहना है कि किसी भी कंट्री पे आप सैंक्शन लगा करके, आप दबाव बना करके उसको ठीक नहीं कर सकते, आपको डायलॉग्स में एंगेज करने की ज़रूरत है। अब देखो न्यूक्लियर डील रिवाइवल की तरफ है, जो बाइडन ने अपनी तरफ से विल दिखाई है कि ईरान के साथ में हम एंगेज करने के लिए रेडी हैं, बातचीत हो, तो ऐसे में हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है ये, ठीक है। इकोनॉमिक टाइज हमारे ईरान के साथ में अच्छे हैं। कॉन्टिनेंटल एशिया की बात करें तो सारे एशिया के फेवर की बात होगी अगर ईरान को मेन स्ट्रीम में हम आता हुआ देखते हैं तो, ठीक है। तो bilateral relationship point of view से देखें तो अभी जो रिसेंट विजिट है ईरान के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर की वो बहुत ही ज़्यादा एनकरेजिंग है। तो ये था ईरान इंडिया रिलेशन, तो इसके बारे में बेसिक्स और अच्छे से आप कलेक्ट कर लेना। Next article prelude to 5G। देखो वेंसडे की बात है जब यूनियन कैबिनेट ने पहला कदम अपनी तरफ से उठा करके रेडी कर दिया है कि जी अब 5G services हमारे यहाँ पर भी रोल आउट हो जाएंगी और उसके लिए स्पेक्ट्रम का जो है वो ऑक्शन होने वाला है। तो पहले देखो कई कंस्ट्रेंट थे, कई इश्यूज थे जिनको हाईलाइट किया गया था, ठीक है, जो कि प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे 5G auction को प्रॉपरली इंप्लीमेंट होने में, जिसमें कुछ इश्यूज़ को तो सॉर्ट आउट किया गया है, जैसे कि स्पेक्ट्रम के लिए जो फेयर अमाउंट है, ठीक है ना, ऑक्शन के टाइम पे उसको थोड़ा रिड्यूस करना। इसके अलावा आप देख सकते हो कि स्पेक्ट्रम जो है हाँ, उसके लिए आप जो चार्जेस लगा रहे थे, ठीक है, उसको थोड़ा सा हैंडल करना कि हाँ जिससे कि जो ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने वाली कंपनीज हैं उनको परेशानी ना हो, ठीक है। दूसरा यूसेज चार्जेस की बात करें तो उसको अब ड्रॉप कर दिया गया है, ठीक है, कि भाई एक बार ऑक्शन हो गया, ऑक्शन होने के बाद में एक बार आपने ले लिया ना जो भी लाइसेंस देना था उसका पैसा, अब ऐसा नहीं है कि उसको कहाँ यूज़ किया जा रहा है, कैसे यूज़ किया जा रहा है, अल्टीमेटली यूज़ होना चाहिए नेशनल इंटरेस्ट में, या हमारी वो जो कंपनी है वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इन्वेस्ट करे, यूज़ करे उस स्पेक्ट्रम को, तो उस पर फिर यूसेज चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ आपकी आपने रिड्यूस कर दी। पेमेंट टर्म्स है उसको भी थोड़ा हल्का कर दिया। पहले टाइम जो था ऑक्शन के टाइम पे जो भी फाइनल वैल्यू हो स्पेक्ट्रम की, ठीक है, लाइसेंस के तौर पे, लाइसेंस फ़ी के तौर पे, वो एक साथ या फिर कुछ शॉर्ट टर्म में पेमेंट करने की बजाय 20 साल का टाइम दे दिया। तो ऐसे में टेलीकॉम सेक्टर की कंपनियां भी थोड़ा रिलैक्स फील कर रही हैं। पर फिर भी कुछ कंसर्न्स हैं, जैसे कि रिजर्व प्राइस। स्पेक्ट्रम के लिए जो पैसा गवर्नमेंट के पास में रहेगा, मतलब रिजर्व प्राइस का मतलब सिक्योरिटी मनी मानो आप एक तरीके से, ठीक है, तो इसको बोलो गवर्नमेंट जो है वो रिटेन करेगी और वो अमाउंट कितना है, वो अमाउंट 90% के लगभग जा रहा है। तो ऐसे में लगातार डिमांड की जा रही है कि रिजर्व प्राइस को 35 से 40% तक लेकर के आओ, क्योंकि इतना बड़ा अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है ये। इस चीज़ को लेकर के telecom regulatory authority of India और डिजिटल कम्युनिकेशन कमीशन दोनों ने भी अपनी तरफ से कंसेंसस दी थी कि हाँ वाकई में इतनी ज़्यादा रिजर्व प्राइस नहीं होनी चाहिए। और रिजर्व प्राइस को रख भी कौन रही है? गवर्नमेंट। तो ऐसे में बोले एक तो इसको रिड्यूस करने की नौबत आ रही है, ज़रूरत आ रही है, क्योंकि अगर रिजर्व प्राइस को रिड्यूस नहीं करेंगे तो 700 मेगाहर्ट्ज़ का जो बैंड है, बोलो वो पिछली बार भी रिजर्व प्राइस के इशू को लेकर के ही ऑक्शन में नहीं आया था, बोला अब की बार भी अनसोल्ड रह सकता है। तो ऐसे में रेवेन्यू कलेक्ट नहीं होगा, फिर प्रॉब्लम, फिर वो पड़ा रहेगा, मेंटेन करने में भी तो मुश्किलें आती हैं, फिर आपको ऑब्जर्व मतलब कितना ज़्यादा इश्यूज आ जाते हैं फिर बाद में जब आपके पास में कोई भी अनयूज्ड एसेट पड़ा रहता है तो उसकी मेंटेनेंस में भी तो प्रॉब्लम आती है ना। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो इंडस्ट्रीज़ को लगभग 1.1 लाख करोड़ रुपए तक का खर्चा अभी करना पड़ेगा इनिशियल स्टेज की अगर बात करें तो। ऐसे में 1.1 लाख करोड़ का मतलब हो गया कि जो ऑलरेडी डेट बर्डन कंपनीज हैं, जैसे वी की हम बात कर ले, वोडाफोन आइडिया, उनके लिए बर्डन और बढ़ने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। पर एक चीज़ अच्छी की है सरकार ने कि जो कुछ भी पैसा फाइनलाइज होगा लाइसेंस फी के तौर पे ऑक्शन के बाद में, वो पेमेंट जो है वो 20 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में एनुअल बेसिस पे देना पॉसिबल होगा। मतलब 20 साल का टेन्योर दे दिया, ठीक है, एक तरीके से। बाकी 20 साल का होगा या 20 महीनों का होगा वो टाइम बताएगा, बाकी 20 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में इसका फाइनलाइजेशन हो रहा है। इससे क्या होगा कि एक बार तो प्रेशर थोड़ा सा रिड्यूस रहेगा, फिर धीरे धीरे कमा कमा करके वो पैसे देते रहेंगे। एक ऑप्शन और दिया है गवर्नमेंट ने, वो क्या कि मान लो 20 साल तक का आपको लाइसेंस दिया जा रहा है, ठीक है। अब 20 साल के लाइसेंस में आपको लगता है कि 10 साल का लाइसेंस हमने यूज़ किया, अब एनफ है, हम इसको अब विड्रॉ करना चाहते हैं, तो वो कंपनी विड्रॉ भी कर सकती है, स्पेक्ट्रम को छोड़ भी सकती है। मतलब लाइसेंस दोबारा गवर्नमेंट को हैंडओवर कर देगी कि जी हमारा 10 साल का काम था, हो गया। तो इसका मतलब नहीं है कि बचे हुए 10 साल की जो इंस्टॉलमेंट है वो आपको चुकानी पड़ेगी। ये बड़ी अच्छी एक फैसिलिटी दी जा रही है। मतलब 20 इक्वल इंस्टॉलमेंट की फैसिलिटी है 20 साल के लिए, पर अगर 10 साल में अगर कोई कंपनी उस स्पेक्ट्रम को छोड़ना चाहे, स्पेक्ट्रम के यूज़ नहीं करना चाहती, लाइसेंस को गवर्नमेंट को रिटर्न करना चाहती है, तो वो आराम से 10 साल का यूज़ करके रिटर्न कर सकती है। तब तक 10 इंस्टॉलमेंट दे चुकी होगी वो, और बची हुई जो 10 है वो देने की नौबत नहीं होगी, बैलेंस की लाइबिलिटी नहीं होगी। सेकंड, गवर्नमेंट ने ये किया है कि जो एंटरप्राइजेज है, जो टेक्निकल एंटरप्राइजेज जैसे टीसीएस है, ये कंपनियां हैं, इनको भी देखो कॉल कर रही है गवर्नमेंट कि आप भी आओ और इस 5G auction में पार्टिसिपेट करो, क्योंकि ज़माना है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का, ज़माना है मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन का, ज़माना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। तो बोला वहाँ पर 5G technology का यूज़ ये टेक कंपनीज भी ले सकती है, टेक्नोलॉजिकल कंपनीज भी ले सकती है। शुरुआत में तो देखो टेलीकॉम कंपनीज ने ऑब्जेक्शन किया कि बोला आप ऐसे कैसे टेलीकॉम कंपनीज के कंपटीशन में इन डिजिटल कंपनीज को ला सकते हो, सॉफ्टवेयर कंपनीज को ला सकते हो, बट गवर्नमेंट ने थोड़ा सा दबाव बनाया इन पे, क्योंकि एक बार ऑक्शन होगा ना तो इन डिजिटल कंपनीज का पार्टिसिपेशन होने के बेसिस पे टोटल जितनी रेवेन्यू गवर्नमेंट को आने वाली है उसका 40% तो ये डिजिटल कंपनीज ही पे कर देंगी। तो ऐसे में गवर्नमेंट रेवेन्यू लॉस थोड़े ना होने देगी। इसलिए एंटरप्राइजेस की सर्विसेज को भी अब 5G में लॉन्च करने की बात हो रही है, जो कि अपने आप में एक नई चीज़ है। ठीक है, अब देखो बात ऐसी है कि गवर्नमेंट कभी भी एडिशनल रेवेन्यू सोर्सेज को तो लूज होने देगी नहीं। दूसरी चीज़, जो ये टेलीकॉम सेक्टर है वो ऑलरेडी अंडर क्राइसिस है, वो इतना पैसा दे नहीं सकते हैं, तो ऐसे में ये भी थोड़ा प्रेशर में है कि चलो ठीक है और नए प्लेयर्स पार्ट होंगे। देखो इसका बेनिफिट कंज्यूमर को भी मिलेगा, हमारे जैसे जो यूजर्स हैं उनको भी मिलेगा, क्योंकि कंपटीशन से देखो प्राइस अपने आप डाउन होती है, क्वालिटी इंप्रूव होती है। तो बात ऐसी है, 5G रोल आउट हो, सक्सेसफुली काम करे, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत हेल्प मिलेगी, 4G के कंपैरिजन में 10 से 15 गुना ज़्यादा स्पीड मिलेगी हमें काम करने की, इससे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी अच्छे से परफॉर्म होगी और हम भी आगे बढ़ेंगे। सो ओवरऑल देखा जाए तो 5G के लिए अब ऑक्शन 26 जुलाई को होने वाली है, देखते हैं क्या आउटकम, आउटकम क्या रिजल्ट्स मिलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Justice More Complete. देखो आर्टिकल को लिखा है अनूप सुरेंद्रनाथ ने। ये यहाँ पे हम जो बात करेंगे वो प्रिंसिपल है या डॉक्ट्रिन है रेयरेस्ट ऑफ रेयर। ये Bachchan Singh केस ऑफ 1980 में सुप्रीम कोर्ट ने दिया था कि मौत की सज़ा अगर आप दे रहे हो, फांसी की सज़ा या फिर जिसको बोलते हैं डेथ सेंटेंस, वो बोले रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में होना चाहिए। अभी ये क्यों बात हम कर रहे हैं थोड़ा वो समझते हैं। देखो अभी रिसेंट सुप्रीम कोर्ट का पिछले म-, महीने का एक जजमेंट आया है, Manoj and others versus state of Madhya Pradesh, जिसमें डेथ पेनल्टी को एडमिनिस्टर करने में सुप्रीम कोर्ट ने अगेन वो ही रेयरेस्ट ऑफ रेयर वाला कॉन्सेप्ट है वो इम्प्लीमेंट किया, जिसमें जस्टिस यू यू ललित, रविंद्र भट्ट और बेला त्रिवेदी, इन्होंने मिलकर के डिसाइड ये कहा कि अगर किसी को डेथ पेनल्टी दी जा रही है तो हमें बच्चन सिंह केस में जो रेयरेस्ट ऑफ रेयर कॉन्सेप्ट जो दिया था सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने, उसको ध्यान में रखना ज़रूरी है। इसका मतलब ये हो गया कि चलते ही आप किसी को भी फांसी की सज़ा नहीं दे सकते, आपको रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में देना पड़ेगा कि बोला एक्सट्रीम लेवल पे की क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो चुकी हैं, अब तो बोला ये इसको मा-, मतलब इसको समाज में रहने का कोई अधिकार ही नहीं है, तो उसको आप डेथ सेंटेंस दो। ठीक है, देखो हमारे यहाँ पर Criminal Justice System की हम बात कर रहे हैं अभी, ये फंक्शनिंग हो रही है Criminal Justice System, जिसमें जुडिशरी, जेल एंड पुलिस ये तीनों मिलकर के काम करते हैं। पुलिस इन्वेस्टिगेट करके जुडिशरी के पास सामने लेकर के आती है, एविडेंसेस देती है, जुडिशरी एडजुडिकेट करके अक्यूज्ड को रिफॉर्मेशन के लिए जेल में डालती है, और अगर वहाँ पर जेल में भी रिफॉर्म अच्छे से नहीं हो रहा है और फिर बंदा बैक टू बैक क्राइम्स करता चला जा रहा है तो जाकर के डेथ पेनल्टी दी जाती है। पर वो भी किस केस में?
रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में। तो कई बार क्या होता है, डेथ पेनल्टी देते टाइम पर जो आर्बिट्रेरीनेस है, जो अपने मनमाने तरीके से जजमेंट आते हैं, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा चिंता वाली बात कर जाते हैं। अनप्रिंसिपल्ड सेंटेंसिंग दे दी जाती है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने भी अपनी तरफ से और बहुत सारे लॉ सिविल सोसाइटी के एक्सपर्ट्स ने भी अपनी तरफ से क्वेश्चन रेज किए हैं कि डेथ पेनल्टी देने से पहले हज़ार बार सोचो, क्योंकि बच्चन सिंह केस जो था 1980 का, Bachchan Singh case, Bachchan Singh versus state of Punjab, ठीक है, ये केस था 1980 का। इसमें पाँच जजेस की बेंच ने एक डॉक्ट्रिन स्टैब्लिश किया जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, रेयरेस्ट ऑफ रेयर, भूल मत जाना, ठीक है, बार बार इसीलिए बोल रहा हूँ जिससे कि आपके दिमाग में छप जाए। इसमें यह कहा था कि किसी भी क्रिमिनल को अगर आप सजा दे रहे हो तो केवल क्राइम को देख करके मत दो भाई, उसके biological, psychological and social aspects को भी अंडरस्टैंड करो कि वो बंदा ऐसा करने पे मजबूर क्यों हुआ, क्या वो प्रोफेशनल किलर है या प्रोफेशनल क्रिमिनल है जो बैक टू बैक क्राइम्स करता चला जा रहा है, तो तो वो देखो समाज के लिए सरदर्दी है। अगर कोई बंदा केवल एक क्राइम अभी किया है और उस बंदे में रिफॉर्मेशन के चांसेस हैं, तो आप उसमें रिफॉर्मेशन लेकर के आओ, चेंजेस लेकर के आओ उसके बिहेवियर में। इसका मतलब ये नहीं है कि उसका सीधा मौत के घाट उतार दो। ओवरऑल बात क्या आ रही है कि अक्यूज्ड ने जो क्राइम किया है उसको तो आप अंडरस्टैंड करो ही, पर उसके पहले उसका पास्ट क्या रहा है, उसकी पास्ट की हिस्ट्री जो है ना वो भी खंगालो, तब जाकर के पता पड़ेगा कि क्या तो पर्सनल सर्कमस्टांसेस थी जिसकी वजह से उसने वो क्राइम किया, क्या उसकी मेंटल हेल्थ है, क्या उसकी एज फैक्टर है, और जजेस ने जो सेंटेंस दिया उस टाइम पर जजेस ने क्या सोच करके वहां पर पनिशमेंट दिया। एक तो होता है मिटिगेशन का ऑप्शन कि क्राइम किया उसको आप करेक्ट आउट कर सकते हो। भाई जेल्स का काम क्या है, रिफॉर्मेशन का ही तो है। तो जब रिफॉर्मेशन का अगर किसी में ऑप्शन दिखे तो आप रिफॉर्म करो उस इंडिविजुअल को, ना कि उसको मौत के घाट उतार दो। तो ये है मेन कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में आप यही चीज़ देखो। और बच्चन सिंह केस में बार बार यही आती है कि आपको समझने की ज़रूरत है। प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जुडिशरी ने चार दशक पहले ये स्टेटमेंट दिए 1980 में, उसके बावजूद अभी तक भी जुडिशरी खुद कंफ्यूज रहती है कि कहाँ पर किसको पनिशमेंट देना है, कहाँ पर किसको डेथ सेंटेंस देनी है, कहाँ पर लाइफ इंप्रिजनमेंट देना है। तो बोला यहाँ पर कई ब्रेकडाउन फैक्टर्स आ जाते हैं, क्योंकि इस मुद्दा किस पे आ जाता है, केवल और केवल एक चीज पे देखी जाती है कि भाई क्राइम क्या है। भाई क्राइम की ग्रेविटी से ही बात नहीं चलती, क्राइम की ग्रेविटी के अलावा और एस्पेक्ट्स को भी देखना पड़ता है। वही बात अगेन, अगर मिटिगेशन के चांसेस है तो मिटिगेट करो ना इन इश्यूज को। भाई समाज में अगर किसी को आपने लगातार क्रिटिसाइज ही किया और क्रिटिसिज्म की वजह से वो इतना ज़्यादा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में आ गया जिसकी वजह से वो क्राइम करने पे मजबूर हो गया, वायलेंट हो गया, फ्रस्ट्रेट हो गया, तो ऐसे में आप कैसे एक इंडिविजुअल को पनिश कर सकते हो। और हमारे जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात करें तो हमारा जो लॉ है वो ये कहता है कि भाई चाहे क्रिमिनल्स हैं वो हज़ार छूट जाएं, पर मतलब चाहे जो अक्यूज्ड हैं या फिर क्रिमिनल्स वो हज़ार छूट जाएं, पर किसी इनोसेंट को सज़ा नहीं होनी चाहिए, समझ रहे हो। तो उस केस में देखने की ज़रूरत है कि वो गरीब था नहीं था, उसकी क्या परिस्थितियाँ थी। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है हमारे देश में कि जो एक्सट्रीमली पुअर इंडिविजुअल्स होते हैं ना, उनके खिलाफ में जब कोई डेथ रो चलती रहती है कि हाँ जी इसको क्रिमिनल कंसिडर करके और इसको सज़ा देनी है, वो बंदा खुद को डिफेंड करने के लिए कोई ढंग का लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी अपना रिक्रूट हायर नहीं कर सकता। वकील की फी, फीस ही इतनी ज़्यादा है। वो बात ठीक है कि फ्री लीगल एड के लिए डीपीएसपी में लिखा हुआ है, पर डीपीएसपी कोई बाइंडिंग थोड़े ना स्टेट पे, डीपीएसपी तो एडवाइजरी है, ठीक है। तो उस केस में कहीं ना कहीं ये चीज़ें कंसिडर करने वाली बात आ जाती है। तो यही पॉइंट है, रिपीट हो रहा है बार बार कि Indian and criminal justice system में डेथ पेनल्टी सेंटेंसिंग की बात आए तो कंडीशन देखने की ज़रूरत है, वर्डिक्ट में ये देखने की ज़रूरत है कि अक्यूज्ड ने क्या सिचुएशन फेस की है, ऑफेंस से पहले क्या बिहेवियर था, ऑफेंस के बाद में उसका क्या बिहेवियर है, प्रिजन में, जेल में जब आपने रखा, ये सारी चीज़ें देखो भाई। अगर बंदा सही बिहेव कर रहा है, केवल एक उसके हाथ से क्राइम हो गया तो उसकी मतलब ये नहीं कि आप उसको डेथ सेंटेंस दे दो। सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो रिट पिटिशन इशू की अब की बार। सुओ मोटो मतलब स्वतः संज्ञान लिया है, खुद से इस मुद्दे को हाईलाइट किया है अभी इस केस में, और सेंटेंसिंग से पहले पूरी इंफॉर्मेशन जो चाहिए थी वो पूरी गैदर की और कहा रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में ही डेथ सेंटेंस मिलना चाहिए। और यही बात बार बार रिपीट की जा रही है। मेन जो पॉइंट था वो यही। तो ओवरऑल क्या है, देखो बायोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल, सोशल फैक्टर्स को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है जब कभी भी किसी की क्रिमिनलिटी या फिर किसी को पनिश देने की, क्रिमिनलिटी चेक करो या किसी को पनिश करो, तो ये था मुद्दा। पॉइंट हमने पूरे एकदम क्लियर कर लिए हैं, ठीक है। Thank you very much.